Hello everyone, you are welcome to Best Notes tutorial and uh, we are doing now today previous year question paper and with this we will also learn uh, lots of things. बहुत सारी चीज़ें हम इसके साथ में सीखेंगे कि कैसे हमें तैयारी करनी है और जो मैं आपको कहता हूँ फैक्ट वाइज आपको तैयारी करनी है वो आपको कैसे uh, इस वीडियो में पता चल जाएगा कि उसके पीछे का सच क्या है। Alright, so let's go ahead. First जो क्वेश्चन है उसे आप देखिए, Which of the following is not written by John Keats? John Keats ने कौन सा नहीं लिखा है? अब यहाँ पर आंसर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना ये समझना है कि आंसर यहाँ पर किस तरह का है। का आंसर का आप नेचर देखिए कि ये बिल्कुल फैक्ट है, अगर आपको आता है तो आता है, नहीं आता है तो नहीं आता है। कहने का मतलब ये है कि आपको इसमें कुछ ना तो समझना है ना कुछ मीन्स यहाँ पे अंडरस्टैंडिंग आपकी कुछ नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल आपको इसको रटना है। अगर आपको जॉन कीट्स के सारे वर्ड वर्क्स याद हैं तो आप डायरेक्टली पता लगा लेंगे कि ये एडोनिस जो है ये उनका वर्क नहीं है। एडोनिस क्या है? एडोनिस एक इलेजी है। ये चीज़ें, ये फैक्ट आप लोगों को पता होनी चाहिए कि जो वर्क है वो क्या है। तो एक तो हो गया आपका कि इलेजी है। हर वर्क में, हर वीडियो में मैं आप लोगों को बताता हूँ कि किसी वर्क में कोई वर्क क्या है, किस जेनरा में आता है, ये कब लिखा गया, ये आप लोगों को पता होना चाहिए क्योंकि क्वेश्चन इसी तरह से बनेंगे कि अब पूछा जा सकता है कि एडोनिस कब लिखा गया। ये लिखा गया आपका एटीन ट्वेंटी वन में। अब इसके बाद आता है कि एडोनिस जो था वो किसने लिखा, तो ये आपका पीबी शैले ने लिखा था। ठीक है, इस तरह से आपको फैक्ट आपको याद होनी चाहिए किसी भी वर्क के पीछे। अब जैसे आ गया आपका कि ओड टू ऑटम आ सकता है कि ये कब लिखा गया और किस जेनरा में है, तो ये ओड है ऑलरेडी, इस ये तो पूछा नहीं जाएगा। जैसे Saint of Eve of Saint Agnes है, ये पूछा जा सकता है। The fall of Hyperion a dream, ये पूछा जा सकता है। तो इस तरह के आपके क्वेश्चंस होंगे। तो ये फैक्ट वाइज जो एग्जाम होता है Tgt pgt, आप चाहे केवीएस की तैयारी कर लीजिए, एनवीएस की कर लीजिए, किसी भी स्टेट की कर लीजिए, वो सब आपका फैक्ट वाइज होता है। अ, तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who succeeded Wordsworth as the poet laureate in 1850। तो जो शॉर्ट नोट्स जो मेरे नोट्स के अंदर है उसमें मैंने आप लोगों को पूरे जो पोइट लॉरेट्स हैं वो भी आप लोगों को वहाँ पर दिख, दिख गए होंगे कि पोइट लॉरेट्स जब विलियम वर्ड्सवर्थ को मैंने जो वीडियो बनाया है एक घंटे का, उसमें भी मैंने आप लोगों को समझाया था कि किस तरह से आपको ये याद करना है कि 1850। इसमें बहुत सारे लोगों का कमेंट है कि आ, किस तरह से हम जो राइटर हैं उनको आ, उनकी जो डेट ऑफ बर्थ याद करें। तो सिंपली एक बहुत इजी तरीका ये है कि आप क्या कर दीजिए, ये मान के चलिए कि जैसे शेक्सपियर का है, शेक्सपियर 64 केजी का है, ओके, उनका जो वेट है वो 64 केजी है, इस तरह से याद रख लीजिए। जो वर्ड्सवर्थ है उनका 70 केजी के हैं वर्ड्सवर्थ। तो इस तरह से आपको याद रहेगा कि ये कितने, जो भी उनकी ईयर है उससे आप उनको आ, मान के चलिए कि ये कितने केजी के हैं, आपको ऑलरेडी याद होना शुरू हो जाएगा।
तो आपका जो राइट आंसर था वो था आपका लॉर्ड टेनिसन। क्योंकि देखिए वर्ड्सवर्थ भी आपके सिलेबस में है, टेनिसन भी है, तो आप लोगों को ध्यान होना चाहिए कि इनके लाइफ से रिलेटेड कि ये कब पोइट लॉरेट मिले, अगर किसी को नोबेल प्राइज़ मिला है तो नोबेल प्राइज़ की लिस्ट बना लीजिए, अगर साहित्य अकेडमी मिला है तो साहित्य अकेडमी आपको मिल जाएगा कि कब मिला है। तो ये जो चीज़ें हैं ये मैं ऑलरेडी आप लोगों को अगर आ, जिसके पास नोट्स होंगे वो आप लोगों को पता चल जाएगा। अब नेक्स्ट जो है वो है आपका कि जॉन कीट्स, क्योंकि हमारे पास है ऑलरेडी, और जॉन कीट्स को मैंने लगभग तीन वीडियो उस पर चैनल पर ऑलरेडी हैं, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि उनकी जो कोटेशंस हैं, ऑलरेडी मैंने जॉन कीट्स की कोटेशंस बताई हैं, लेकिन कुछ स्पेशल कोटेशंस वाली वीडियो भी अभी आने वाली है। तो तीसरा जो है वो आपका है negative capability. Negative negative capability जो है वो आपका थोड़ा सा यहाँ पे फैक्ट बेस्ड ना होकर अंडरस्टैंडिंग बेस्ड है कि यहाँ पे समझ में आना चाहिए। नेगेटिव कैपेबिलिटी को एक सिंपल फॉर्म में मैं आप लोगों को बताता हूँ कि जो इसमें क्या होता है, जो राइटर होता है वो खुद को निगेट कर लेता है। मीन्स आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते किसी वर्क से कि वो वर्क उसी किसी पर्टिकुलर राइटर ने लिखा होगा। ऑलराइट, क्योंकि आ, जब नेगेटिव कैपेबिलिटी किससे रिलेटेड थी ये आप लोगों को पता होना चाहिए। उन्होंने इसे शेक्सपियर के से रिलेट करके बताया था। ये आप लोग अपने दिमाग में बैठा लीजिए कि जो नेगेटिव कैपेबिलिटी है उसमें उन्होंने एग्जाम्पल किसका दिया था, शेक्सपियर के लिए, कि शेक्सपियर बेस्ट नेगेटिव कैपेबिलिटी का एग्जाम्पल है। मीन्स शेक्सपियर के अगर किसी भी वर्क को आप पढ़ेंगे तो आपको ये नहीं लगेगा कि ये शेक्सपियर ने ही लिखा होगा। मीन्स शेक्सपियर की कोई पर्टिकुलर कोई क्वालिटी नहीं है लिखने की या तरीका नहीं है। हर दूसरे वर्क में आप डिफरेंट पता डिफरेंट चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेंगी। ठीक है, तो जॉन कीट्स इसका आंसर था। नेक्स्ट है ये वाला जो है, मैंने आप लोगों को पूरा एक वीडियो इस पोएम पे दिया है जो कल ही अपलोड किया है। उस टी एस इलियट का जो वीडियो मैंने कल अपलोड किया था उसको आप पूरा देखिए। क्यों? क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट पोएम है। ये परफ्रॉक पोएम जो है इसमें आप लोगों को पता होना चाहिए कि चलिए अगर आप लोगों को मैं एक क्वेश्चन दे रहा हूँ, अगर आप लोगों ने वीडियो बहुत अच्छे से देखा होगा तो आप लोगों को ये क्वेश्चन का आंसर पता होगा, नहीं पता तो जाके देखिए, क्योंकि इस इससे आपको एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा, आप लिख के ले लीजिए इस पोएम से। परफ्रॉक जो पोएम है, ओके, उस पोएम से आपको ये मिलेगा ही मिलेगा एक क्वेश्चन। तो आप लोगों को मैं ये पूछ रहा हूँ कि जो परफ्रॉक है वो टी एस इलियट ने कहाँ से ये नाम लिया था? अगर आप लोगों ने वो वीडियो देखा है अच्छे से तो ये आंसर आपको हंड्रेड परसेंट आता होगा। अगर नहीं आता है तो जाके दोबारा देखिए और बहुत अच्छे से देखिए, क्योंकि एक घंटे के वीडियो बनाने में लगभग तीन घंटे लगते हैं। ऑलराइट, तो इस मेहनत का कम से कम आपको फ़ायदा मिलना चाहिए।
और आपको डेफिनेटली uh, इसका फ़ायदा मिलेगा अगर आप लोगों ने ढंग से देखा है तो। और ये जो पहली लाइन है इसे तो आप ध्यान से देख ही लीजिए कि let us go then you and I when the evening is spread out against the sky like a patient etherized upon a table. ये ये वाली लाइन बहुत बार पूछी गई है, ठीक है। तो ये इसी पोएम में है, टी एस इलियट का पिछला वीडियो देखिए। तो आंसर क्या है, टी एस इलियट है। यहाँ पे देखिए, who is you and I in the love song of J Alfred Prufrock, इस पे मैंने पूरा वीडियो बनाया है, ठीक है, ये मैंने यहाँ पे ऐड कर लिया था। I have somethings to say, want to listen to for a bit, you means you and I as we read the poem. यहाँ पे जो यू है ये पूछा जा सकता है कि जो राइटर है उसने यू और आई किस किस के लिए यूज किया है। तो यू तो उसने यूज किया है जो you means you and as I as we read the poem, जो आई यूज किया है वो रीडर के लिए किया है। ऑलराइट, तो ये क्वेश्चन बन सकता है। तो जो आई है वो किसके लिए यूज किया है, राइटर के लिए यूज किया है। सो लेट्स मेक it कि जो इसमें दो वर्ड आए हैं, यू है, यू वर्ड है और दूसरा है I word. तो I word है आपका राइटर का, सॉरी आपका जो राइटर है वो है, और you word जो उसने लिखा है वो सिंपली रीडर के लिए लिखा है। ऑलराइट, तो चलिए हम नेक्स्ट में चलते हैं। Who is the author of the poem Sohrab and Rustum? इस पर वीडियो जो कंटेंट है वो बिल्कुल तैयार है मैथ्यू अर्नोल्ड का। जल्दी आपको इसमें पूरा एक घंटे का वीडियो मिलेगा पूरे वर्क्स के साथ में। तो मैथ्यू अर्नोल्ड ने सोहराब एंड रुस्तम लिखा था। सोहराब और रुस्तम की सिंपल जो स्टोरी है वो आप लोगों को पता होगी कि उसमें जो फादर होते हैं, फादर क्या करते हैं, बहुत दिनों बाद अपने बेटे से मिलते हैं और और अपने बेटे का ही को ही मर्डर कर देते हैं। तो ये आपकी स्टोरी है सिंपल। देखिए फिर से कि अगर आपको ऑथर जो है उसका आपको पता होगा तो आप डेफिनेटली ऑथर के जो वर्क्स हैं, ठीक है, ऑथर कीजिए फिंगर टिप्स पे। सबसे पहले आपका जो काम है वो ये है कि 42 राइटर्स आपके फिंगर टिप्स पे होने चाहिए, क्योंकि ये राइटर्स मेरे यहाँ पर हैं। उसके बाद कैटेगरी वाइज की पोइट्री किसने, पोइट्री में कौन-कौन से राइटर हैं, ओके, नॉवेल्स कौन कौन, कौन कौन से राइटर्स के हैं। अगर आपके फिंगर टिप्स पे नहीं है तो आपको बाकी इन्फॉर्मेशन याद नहीं होगी। तो सबसे पहले रटिए, दो दिन लगाइए, सारे राइटर्स याद कीजिए। उसके बाद आप लोगों को ये सारी चीज़ें याद होना शुरू हो जाएंगे। बहुत सारे लोगों की कंप्लेन है कि हमें याद नहीं हो रहा, तो याद तब तक नहीं होता जब तक कोई एक बेस, एक नॉलेज हमारे अंदर नहीं होता। अगर आपको 42 राइटर्स बिल्कुल याद हैं तो बाकी चीज़ें याद होना शुरू हो जाएंगी। तो ये भी आप लोगों को देखिए वर्क से क्वेश्चन आ गया सीधा। Which of the following is not a poem by Kamala Das, फिर से वही है। तो ये जो तेजुरी है, एक्चुअली जो ये वर्क है ये आपका जेजुरी था, ठीक है। तो जेजुरी आपका वर्क है।
ये आपका लिखा गया था अरुण कोलातकर, जो जेजुरी था, ये वर्क लिखा गया है अरुण कोलातकर ने लिखी थी, ठीक है। ये भी एक हिंदी मीन्स इंडियन हम बोल सकते हैं पोइट है कोलातकर, ये जेजुरी उन्होंने लिखा था। तो बाकी वर्क्स उनके हैं, grandmother's house, hot noon in Malabe, तो ये आपका क्या है, कमला दास के वर्क्स है। ओके, सो टोटल जैसा मैंने आप लोगों को कहा कि वर्क से देखो कितने सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। Which of the following poem of Wordsworth has the subtitle growth of poet's mind? ये आपका प्लूड है, प्लूड से आप लोगों को पता होना चाहिए कि प्लूड उनके, हाँ ये बाकी चीज़ें ऑलरेडी आप लोगों को वन आवर जो सेशन है वीडियो का वर्ड्सवर्थ में, उसमें मैंने आप लोगों को बताया कि ये भी क्वेश्चन बन सकता है प्लूड से कि डेथ, उनकी डेथ के बाद कौन सी पब्लिश हुई थी। ये पूछा जा सकता है कि उनकी वाइफ ने कौन सा वर्क पब्लिश उनकी डेथ के बाद किया था। द प्लूड में कितने सेक्शन हैं, कितनी लाइंस हैं, ये सारी चीज़ें आप लोगों को उसमें मिल जाएंगी। और सेम चीज़ें आप लोगों को टिंटन एबे के बारे में मिलेंगी, ode on intimation of morality मिलेंगी, लाउडोमिया के बारे में मिलेंगी। इसी तरह से सारे फैक्ट आप लोगों को वन बाय वन आप लोगों को ये मिल जाने चाहिए। इसी के साथ साथ में मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर जो हमारा एमसीक्यू ग्रुप है जिसमें आपको डेली एमसीक्यू पीडीएफ मिलती हैं, उसमें हम यही करते हैं कि जो आंसर होता है उससे रिलेटेड सारे आपको फैक्ट्स उसमें ऐड करके देते हैं। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप पे आप व्हाट्सएप के थ्रू आप ज्वाइन कर सकते हैं। In which collection of Robert Frost Birches was published? जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट का जो बर्चेस था वो पब्लिश कब हुआ था, ये कलेक्शन था। तो ये है आपका माउंटेन इंटरवल, ये आप लोगों को रॉबर्ट फ्रॉस्ट वाले चैप्टर में मिल जाएगा। Which of the following works does not belong to Sarojini Naidu? अब देखिए फिर से वही वर्क्स, अगर आपको सरोजनी नायडू को सारे वर्क्स पता हैं तो आप ऑलरेडी इसको आंसर कर लेंगे। तो ये आपका द टेम्पल था। तो जो द टेम्पल जो वर्क है वो आपका जॉर्ज हर्बर्ट का है। जॉर्ज हर्बर्ट ये हमारे ऑलरेडी सिलेबस में नहीं है, तो हमें बाकी चीज़ें अगर याद हैं तो ऑलरेडी जैसा मैंने कहा आप लोगों को कि 42 जो आपके राइटर्स और पोइट हैं उनके सबसे पहले 42 राइटर्स और पोइट को बहुत फिंगर टिप्स पे आप रखिए, फिर उनके वर्क्स को आपको फिंगर टिप्स पे करना है। मैंने जो कोशिश की है अपने जो नोट्स हैं उसमें सारे वर्क्स डालने की कोशिश की है, लेकिन रटना आपको है उसमें।
अब which of the following has been written by Stephen Spender. अब देखिए ये फिर से यही दस क्वेश्चन लगभग आ चुके हैं, सारे वर्क से हैं। A spring wind, to my daughter, prayer prayer before birth and ego. तो आपका जो आंसर है टू माय डॉटर है। To which century did Charles Lamb belong. तो जैसा कि आपको अगर इनकी डेट ऑफ बर्थ याद रहेगी तो आप डेफिनेटली इसे कर सकते हैं। ये है आपका सिक्सटीन्थ सेंचुरी चार्ल्स लैम्ब की। तो ये आ गया आपका जो क्वेश्चन है, ये है आपका जो बर्थ ईयर है उससे क्वेश्चन है आपका। नेक्स्ट वाला देखिए एजी गार्डिनर, एजी गार्डिनर का है आपका अल्फा ऑफ द प्लो जो उनका पेन नेम है। और ये सारी चीज़ें आप लोगों को देखनी है। ओ हेनरी इलिया, इलिया किसका है, आप लोग ये आ, आंसर में लिखेंगे कि इलिया किसका पेन नेम है अगर आप लोगों को पता है। और जो ओ हेनरी है इनका पेन नेम क्या है, जो नोट्स जिनके पास है उनको आप तो ये आंसर ज़रूर पता होना चाहिए। From whom did Francis Bacon derive his concept of essay. तो जो फ्रांसिस बेकन थे, मॉन्टेन, अगर आप लोगों को पता होगा कि जो मॉन्टेन थे वो बहुत, अ, अगर हम कहें कि फादर ऑफ एसे इन्हें कहा जाता है, ठीक है, father of essay, father of essay कहा जाता है मॉन्टेन को, और फादर ऑफ इंग्लिश एसे कहा जाता है फ्रांसिस बेकन को, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है which of the following is not work of William Hazlitt. जो विलियम हैजलेट है वो किसने, uh, उनका कौन सा इनमें से कौन सा वर्क नहीं है, तो विलियम हैजलेट का नहीं है आपका Tales from the Shakespeare. Which of the following belongs to A G Gardiner. इनमें से जो एजी गार्डनर हैं उनका, uh, इनका भी जो लेसन है पूरा वन आवर का वो तैयार है, बहुत जल्दी आप लोगों को मिल जाएगा। तो ये पिलर ऑफ सोसाइटी ये मैंने उसमें अच्छे तरीके से आपको डिस्क्राइब करके दिया है। एसेज ऑफ इलिया से आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि इलिया का जो, जो पेन नेम है इलिया वो किसका है, ठीक है। शॉर्ट नोट्स में आप लोगों को मिल जाएगा जिसके पास नोट्स हैं। Sketches the sketches and essays wit and humour, तो जो एजी गार्डनर का है वो है आपका बहुत ही फेमस है उनका work pillar of society. Train to Pakistan is written by, train to Pakistan किसने लिखी थी, ये खुशवंत सिंह ने लिखी थी और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क है, तो इसलिए ट्रेन टू पाकिस्तान से रिलेटेड कुछ जो फैक्ट है वो वो आपको याद होनी चाहिए, जैसे कि इसका पब्लिकेशन आपका कब का है, बहुत इन डेप्थ नहीं पूछा जाता। जो 1956 इसका पब्लिकेशन है, इसमें आपको मेन जो कैरेक्टर्स हैं उनको याद रखना है। और इसमें एक जो कॉन्सेप्ट है परसेप्टिक ऑफ मानो माजरा, ओके, आपको याद रखना है, इसमें एक जगह का नाम है मानो माजरा। अब मानो माजरा क्या है, एक मानो माजरा आपका एक फिक्शनल बॉर्डर है इसमें, ठीक है, ट्रेन टू पाकिस्तान में। चलिए, और जो एक कॉन्सेप्ट है आपका, अगर आप लोगों के पास शॉर्ट नोट्स होंगे मेरे तो उसके अंदर एक क्वेश्चन मैंने बना के दिया है आप लोगों को कि जो पार्टीशन नॉवेल, इन्हें क्या कहा जाता है? इनको कहा जाता है पार्टीशन नॉवेल। ओके, तो ज़्यादा नहीं है, फाइव टू सिक्स है, वो आप लोगों को वहाँ पर मिल जाएंगी। That long silence is a work, ये बहुत ही फेमस वर्क है, किसका है? ये है आपका शशि देश पांडे। तो इसमें जो आपका पूछा जा सकता है, इस बार आपको इसका राइटर पूछ दिया है, नेक्स्ट टाइम आपको इसका जो मेन कैरेक्टर है वो पूछा जा सकता है कि इसमें जो मेन कैरेक्टर कौन है। तो मेन कैरेक्टर है आपका Jay. Alright, and Jay's life comes apart at the at the seams when her husband is asked to leave her job while allegation of business um, malpractice against him are investigated. So यहाँ पे आपका जो कैरेक्टर है वो आपका जय है। Bertrand Russell was born in the year, जो बर्ट्रेंड रसेल है वो उनका जन्म कब हुआ था? 1842। फिर से फैक्ट वाइज है। यहाँ पे देखिए कि जो हिस्ट्री ऑफ वेस्टर्न फिलोसफी ये किसका वर्क है? ये आपका बर्ट्रेंड रसेल का ही वर्क है। तो आप देखिए, देख, देख सकते हैं कि जो वर्क है उनसे कितने सारे क्वेश्चंस बन रहे हैं। विंग्स ऑफ फायर ऑटोबायोग्राफी है, बहुत ही फेमस है एपीजे अब्दुल कलाम की। मोटिवेशन के लिए तो बहुत ही अच्छी बुक है, अगर नहीं पढ़ी है तो पढ़ लीजिए। A room of one's own was written by, ये uh, जो a room of one's own है ये लिखी गई है आपकी वर्जीनिया वुल्फ ने। वर्जीनिया वुल्फ से रिलेटेड मैंने एक अभी वीडियो बनाया है एक घंटे का पूरा, उसमें एक चीज़ बताई है मैंने कि stream of consciousness, stream of consciousness ये क्या होता है ये भी आप लोग देखकर बता सकते हैं अगर आप लोगों को ये याद होगा तो। यहाँ पे आप बताइए कि जो फेमस रोजी जो कैरेक्टर है आर के नारायण का, ओके सॉरी ऑलरेडी मैंने आंसर बता दिया, वैसे तो मार्क किए हुए हैं। जो कैरेक्टर है रोजी ये आर के नारायण के किस बुक में है, हाँ ये ये आप लोगों को बताना है। तो चलिए बता देता हूँ कि इसमें जो है ये द गाइड का है। ओके, तो आपको पब्लिकेशन डेट आपको पता होनी चाहिए इसकी। और द गाइड जो है उसमें जो अनदर कैरेक्टर है वो है आपका राजू। और जो रोजी है, रोजी के हस्बैंड का क्या नाम होता है? रोजी के हस्बैंड का नाम होता है मार्को। और जो मार्को होता है वो क्या करता है? वो एक राइटर है, वो बुक लिख रहा है। ओके, तो ये सारे जो फैक्ट्स हैं आप लोगों को पता होनी चाहिए। In which year was Aravind Adiga's novel The White Tiger awarded the Man Booker Prize? White Tiger की स्टोरी जो है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इसमें एक जो लड़का होता है वो जाता है और वो भी बिजनेस किसी बिजनेसमैन के अंडर में वो काम करता है और बाद में वो खुद उसको उसका मर्डर करके और खुद बिजनेसमैन बन जाता है। मैन बुकर प्राइज़ कब मिला था? 2008 में। वैसे जो अरविंद अडिगा है इनकी सारी जो स्टोरीज़ हैं फोर टू फाइव स्टोरीज़ जो नॉवल है इनकी, उनको शॉर्ट समरीज मैं देने की कोशिश करूंगा। हर राइटर की आप लोगों को चैनल पर मिल जाएंगी। Who among the following novelist has written about Opium War, किसने ओपियम वॉर के बारे में लिखा है? तो वो है आपके अमिताभ घोष। तो आप अमिताभ घोष को अगर पढ़ेंगे तो उसके अंदर आपको ये मिल जाएगा। टॉम जॉन्स बहुत इंपॉर्टेंट है। टॉम जॉन्स से आपको हेनरी फील्डिंग का जो वर्क है वो टॉम, मैंने हेनरी फील्डिंग पे ऑलरेडी वीडियो बनाई है, सारे वर्क्स आप लोग नॉवल की समरीज वहाँ देख लीजिए। समरीज में आप लोग को क्या देखना है, आपको देखना है कैरेक्टर, उनका जो पब्लिकेशन डेट है वो, और उस समरी की कुछ लाइंस आपको याद होनी चाहिए। थॉमस हार्डी की फर्स्ट पब्लिश नॉवल, ये देखिए, ये मैंने आप लोगों को बहुत ही फोर्स किया था कि आपको याद रखना है कि जो फर्स्ट नॉवल है, लास्ट नॉवल है, या कुछ उसके पीछे अगर स्पेशल वो स्पेशल कोई फैक्ट है कि ये कहाँ जाकर उन्होंने लिखी थी, तो याद रखिए। ये आपका डेस्परेट रेमेडीज़। नेक्स्ट आपका who among the following novelist began his literary career as dramatist, कौन सा नॉवलिस्ट ऐसे थे जिन्होंने पहले तो एज अ ड्रामेटिस्ट वर्क किया था लेकिन बाद में वो नॉवलिस्ट बने थे, तो वो थे आपके हेनरी फील्डिंग। नेक्स्ट है when was E M Forster's novel a Passage to India, Passage to India कब पब्लिश हुई थी? वो 1924 में हुई थी। तो 24 एक्चुअल में आप लोगों को बहुत फनी लगेगा, लेकिन मैंने अपने आ, जो बाथरूम है उसके दरवाजे पर लिखा था आ, ये वर्क। एक्चुअली ये भी एक ट्रिक है याद करने की कि आप 42 कार्ड्स बनाइए, उनके कुछ वर्क्स जो है इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं उनको बनाइए, उन कार्ड्स पे लिखिए। ओके, जैसे आपने लिख लिया पैसेज टू इंडिया, ओके, जब आप तो आप अपने डोर्स के आगे पीछे उन्हें स्टिक कर लीजिए। जैसे अगर डोर पे आपने अंदर के साइड कोई चीज़ स्टिक की है, बाहर के साइड स्टिक की है, तो जितनी आप बार आप डोर्स खोलेंगे, आप विंडोज़ खोलेंगे, तो आप लोगों को पता चलेगा ओके ये आपका आपको उतनी बार वो याद होता रहेगा। जैसे नोटबुक के ऊपर एक स्टिक स्टिकर बना के चिपका दीजिए। आपके पास अगर सिक्स बुक्स हैं तो सिक्स बुक्स के ऊपर चिपका दीजिए, आपको लगभग दो तीन दिन में ही आपको सारे याद हो जाएंगे। ऑलराइट, फनी लगेगा लेकिन आपको थोड़ा अजीब सा लग रहा होगा सुनने में, लेकिन ज़रूर ये वर्क करता है। Which of the following is not work of Amitav Ghosh? Amitav Ghosh का कौन सा वर्क नहीं है? तो लास्ट मैन इन टावर नहीं है। लास्ट मैन इन टावर जो वर्क है ये आपका है अरविंद अडिगा का, अरविंद अडिगा का लास्ट मैन इन टावर। तो आप इसे सिंपली याद रख लीजिए कि लास्ट मैन इन टावर, पूरी आग लगी थी टावर पे और जो अरविंद अडिगा था वो लास्ट मैन वहां पर बच गया था, फिर लास्ट में कूद गया। इस तरह से आप लोग याद रख लीजिए। In which of the following plays of Bernard Shaw Marchbanks appears as a character, जो मार्च बैंक है वो के, कौन सा इसमें कैरेक्टर है। देखिए कैरेक्टर से आप क्वेश्चंस आ गए। देखिए पब्लिकेशन से आपके क्वेश्चंस थे, ध्यान से आप लोग देखिए। और जो राइटर हैं उससे, जो राइटर हैं आपके उससे आपके क्वेश्चंस हैं, और आप लोग देख सकते हैं जो बुक्स हैं उनसे आपके क्वेश्चंस बन चुके हैं। अब देखिए आपके कैरेक्टर से आप लोगों के क्वेश्चंस आ रहे हैं, पेन नेम से भी आपके क्वेश्चंस आ चुके हैं। ये मैं बहुत पहले आप लोगों को बता चुका हूँ कि 25 आप लगभग आपको लिस्ट बनानी पड़ेंगी। Name the play in which Shakespeare had written it is a tale told by an idiot. ये बहुत ही फेमस लाइन है शेक्सपियर की, काफ़ी सारी कोटेशंस हैं, वो है आपकी मैकबेथ से। हु ट्रांसलेटेड, जो आपके पास शॉर्ट नोट्स, नोट्स के साथ में जो 92 पेजेस मैंने आप लोगों को डॉक फाइल में दिए हैं, ओके, वर्ड फाइल में दिए हैं, उसमें उन 92 पेजेस में अगर आप लास्ट में देखेंगे तो आपको नियर बाय आपको हंड्रेड कोटेशंस आपको वहाँ पर मिलेंगी, जो कि बहुत सारे एग्जाम्स में पूछी गई हैं, बहुत सारे रिपीटेड हैं, तो उन्हें याद कर लीजिए। Who translated Vijay Tendulkar's Santa court चालू है अहे into English as a as silence the court is in session, ये आपका प्रिया अदरकर ने इसको ट्रांसलेट किया था। Which of the following was the first play by Harold Pinter? Harold Pinter जो हैं वो आपके गॉथिक फिक्शन के ओके फादर भी माने जाते हैं। गॉथिक फिक्शन क्या होता है? गॉथिक फिक्शन में आपके जो सीन होंगे वो काशल के सीन होंगे, मीन्स जो सिंपली बहुत इजी लैंग्वेज में आप लोगों को बताता हूँ कि जो गॉथिक फिक्शन होता है उसको हम कह सकते हैं भूतिया मूवीज़ या भूतिया स्टोरीज या इस तरह के जहाँ पे डर हो, इस तरह के अगर हमें फील हो रहा है तो उनकी जो सेटिंग होती है वो ज़्यादातर आपकी काशल्स में होती हैं, मीन्स किले में, राइट। तो ये आपका होता है, हेरोल्ड पिंटर ने इसे दिया था, जो गॉथिक फिक्शन है स्टार्ट किया था। तो उसमें उनका जो फर्स्ट प्ले था वो था आपका द रूम, और बाकी भी उन्हीं के वर्क हैं, आप लोग देख सकते हैं। नेक्स्ट है in which year Chitra the famous play by R N Tagore was first publish. Rabindranath Tagore का जो चित्रा था वो कब पब्लिश हुआ था? 1913 में। और 1913 में ही आप लोग बताएंगे कि बहुत ही स्पेशल उनके लाइफ में एक इवेंट हम बोल सकते हैं क्या हुआ था। आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए अगर आपने इसे पढ़ा है तो। When was Mahesh Dattani's plays dance like a man was first performed? और ये क्लास भी आपकी रेडी है महेश दत्तानी की। महेश दत्तानी का जो प्ले है डांस लाइक मैन है वो कब परफॉर्म हुआ था? तो ये आपका है 1989 में। ध्यान रखिए कि जो अगर आपको याद नहीं है कि डांस लाइक अ मैन कब हुआ था। अब देखिए डांस लाइक अ मैन का पब्लिकेशन डेट पूछा गया है यहाँ पर, तो अब आपको ये दोबारा तो पूछा नहीं जाएगा।
तो सिंपली आप इस चैनल के थ्रू एक चीज़ याद रख लीजिए कि मेरा जो जन्म हुआ था 1988 में हुआ था, तो ये आप लोगों की लाइफ में एक you know कह सकता हूँ कि आप लोगों को याद रहना चाहिए, क्योंकि आप इस चैनल पर मुझे बार बार देख रहे हैं। तो 89 में आप लोगों को याद रखना है कि डांस लाइक अ मैन जो हुआ था वो मेरे बर्थडे के ठीक एक साल बाद हुआ था, और मुझे लगता है कि जितने लोग तैयारी कर रहे हैं लगभग लगभग इसी में पैदा हुए होंगे, कुछ तो 89 में ही पैदा हुए होंगे, ठीक है, तो उनके लिए तो ईजी है, जो नहीं हुए वो मुझे याद रख सकते हैं या वन माइनस कर सकते हैं। In which year did the first folio of, ये शेक्सपियर का जो फर्स्ट फोलियो है वो कब पब्लिश हुआ था, तो इसमें कौन कौन सी पोएम आई थी, ये सारी चीज़ें आप लोगों को देखनी है। 1623 में, तो 1623 कब से, अब आप लोगों को पता होगा कि जो शेक्सपियर थे उनकी डेथ हो गई थी 1616 में, बहुत ही अच्छा है याद करने के लिए। 1623, उसके बाद आप लोग प्लस माइनस कर सकते हैं। Who said about Shakespeare that he he knew small Latin and less Greek, ये भी आपको कोटेशंस में आप लोगों को दिख जाएगा अगर आप 92 पेजेस को ढंग से पढ़ेंगे। ऑलराइट, बहुत सारे लोग तो सिर्फ नोट्स खरीदने के लिए खरीद रहे हैं कि बस नोट्स ले रहे हैं और उसके बाद वो आ, मुझे लगता है कि देख भी नहीं रहे हैं उसमें। ऑलराइट, द टेम्पेस्ट जो है उसमें Prospero is the duke of, ये जो प्रॉस्पेरो है ये आपका फिर कैरेक्टर से ही रिलेटेड आ गया है, तो ये आपका ड्यूक ऑफ मिलन है। Who among the following was not university wits, देखिए अब यहाँ से बहुत ही मीन्स ये क्वेश्चन यहाँ से मैं आप लोगों को एक चीज़ फैक्ट बताने वाला था कि बहुत सारे लोग क्या कर रहे हैं कि जो रिनेसा जो टॉपिक है, ऑलराइट, उन्हें लगता है कि रिनेसा की हमें डेफिनेशन याद कर देनी है कि रिनेसा है क्या। अब मैं आप लोगों को बता दूं कि डेफिनेशन से कुछ भी नहीं होगा, अगर आप डेफिनेशन आपको नहीं भी आती है ना रिनेसा की तो तब भी चलेगा, बस आपको इतना याद रखना कि रिनेसा का मतलब क्या होता है, रिबर्थ ऑफ नॉलेज कर लो आप लोग, याद रख लीजिए कि ये इटली से शुरू हुआ था। ऑलराइट, और एक एक वर्ड और याद रख लीजिए, कॉन्स्टेंटिपोल, अगर आंसर में कॉन्स्टेंटिपोल है तो कॉन्स्टेंटिपोल ही आपका आंसर होगा, ठीक है, डिटेल में नहीं जाता। लेकिन एक चीज़ और बता देता हूँ कि जो रिनेसा जो टॉपिक है वो बहुत ही ब्रॉड है। आपने देखा होगा कि जो नोट्स हैं मेरे, जो मैंने पर्टिकुलरली आपके ukpsc के लिए बनाए हैं, तो ukpsc के साथ में मैंने आप लोगों को जो नोट्स दिए हैं, नोट्स प्रोवाइड करवा रहा हूँ, उसमें एक्चुअल में मैंने रिनेसा टॉपिक छोड़ दिया उसमें, ठीक है, जो ukpsc का आपका है सिलेबस, लेकिन उसके साथ में मैंने आपको हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर दिया है, ओके, जिसमें आपको टेन फाइल्स मिल रही हैं पीडीएफ की। इसमें आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि रिनेसा कोई बहुत छोटा टॉपिक नहीं है, उसके अंदर आपके एक हज़ार क्वेश्चन बन जाएंगे, एक लाख भी बन जाएंगे। तो जो रिनेसा है वो नियरली आपके फिफ्टीन पेजेस में आपको हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर के अंदर स्टडी करना है। ओके, देखिए अब आप इसी क्वेश्चन को देख लीजिए कि जो यूनिवर्सिटी विट्स है ये एक्चुअल में इनडायरेक्टली आपका रिनेसा टॉपिक से रेनेसा टॉपिक से जुड़ा हुआ है कि अगर आपको आ, सिर्फ रेनेसा से रिलेशन देखना है तो आप देख सकते हैं शेक्सपियर जुड़ जाएगा, यूनिवर्सिटी विट्स के बहुत सारे राइटर्स हैं। अगर यूनिवर्सिटी विट्स आपको याद नहीं होता है कि ये किस तरह से याद कर रहे हैं तो आप सिंपली एक शॉर्टकट याद कीजिए, P G K L M N, ठीक है, M N, P G K L M N. देखिए लेटर जो आपके होते हैं अल्फ़ाबेट, अल्फ़ाबेट में जो लेटर है उस, उसके थ्रू आपको याद रखना है, P G K L M N, ठीक है। पीले, ग्रीने, केड, आपका हो गया मार्लो एंड नैश, और ये हो गया आपका लिली, ठीक है। और जो लिली है वो बीच में है और वही आपका लीडर भी है इनका, याद रखिए, ठीक है। लेकिन जो सबसे इन्फ्लुएंशियल है वो है आपका मार्लो, यूनिवर्सिटी विट्स का। तो मैं आप लोगों को बता रहा था कि यूनिवर्सिटी विट्स से क्वेश्चन क्यों बना है, क्योंकि ये रेनेसा से जो है, इंग्लैंड का रेनेसा जो था, ठीक है, जो वहाँ पे बर्थ ऑफ नॉलेज हुआ था, उसमें इनका बहुत बड़ा रोल था, इसलिए रेनेसा से ये क्वेश्चन बना हुआ है, ठीक है। तो आप ध्यान देखिए कि मैंने आप लोगों को शॉर्टकट बताया कि क्या था आपका P G K L M N, okay. तो इसमें आपका फ्रांसिस बेकन नहीं है, एफ से ही पता चल जाएगा। देखो ग्रीन यहाँ पे है, नैश यहाँ पे, पीले है, तो आप लोग देख सकते हैं Nash, Marlowe, Lyly, Kyd, Greene and Peele. तो ये आपका शॉर्टकट है, याद रख लीजिए इसको। तो इससे आपको पता चल गया होगा कि जो आ, ओके, आप कई का क्वेश्चन आया था कि सर आपने नोट्स तो दिए हैं लेकिन उसमें रेनेसा नाम का टॉपिक तो है ही नहीं। तो भाई जो रेनेसा है वो आपका हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर के अंदर है। तो बहुत सारे टॉपिक्स ऐसे हैं कि वो मैं रिपीट नहीं किया मैंने उसको, वो आपको हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर के अंदर जाके आप उसे पढ़ेंगे तो आपको डेफिनेटली वो सारे टॉपिक्स ऑलरेडी आ जाएंगे। ऑलराइट, तो नेक्स्ट चलते हैं आगे। In the year the God of Small Things by Arundhati was published. फिर से आपको देखना है कि जो गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स है वो कब पब्लिश हुआ। फिर से वर्क से आपका क्वेश्चन आ गया, पब्लिकेशन डेट से क्वेश्चन आ गया नाइनटीन नाइन्टी सेवन के। बहुत क्यों अब ये क्वेश्चन क्यों पूछा जाता है, ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि उन्हें इसके लिए साहित्य अकादमी अवार्ड मिला था। अब क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि साहित्य अकादमी अवार्ड किस वर्क के लिए मिला था अरुंधति रॉय को, ठीक है। तो ये आपको इनडायरेक्टली याद हो जाएगा। Which was the first short story written by Ernest Hemingway? जो अर्नेस्ट हेमिंगवे है उन्होंने जो फर्स्ट शॉर्ट स्टोरी लिखी थी वो कौन सी थी? Up in Michigan. Angry River जो है वो है आपका रस्किन बॉन्ड ने लिखी थी। In which year Guy Guy de Maupassant, तो गाय डी मोपासा जो थे उनका जन्म कब हुआ था? आगे आपका वही वाला कि आ, किस सन में उनका जन्म हुआ था।
Welisa is a prominent character in the novel. फिर से आपका कैरेक्टर से आ गया है, मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ, नियर बाय आपके जो एट टू नाइन क्वेश्चंस हैं Tgt pgt लेवल में कहीं भी आप देख लीजिए, वो आपके आते हैं कैरेक्टर्स से रिलेटेड, ठीक है। तो कैरेक्टर्स पे भी फोकस कीजिए, कौन से किस्म कैरेक्टर है। तो वेलिसा जो है आपका अरुंधति रॉय के वर्क्स में है prominent character. Which among the following novel is not work by Shashi Deshpande? तो शशि देशपांडे का इनमें से कौन सा वर्क नहीं है? तो ये नहीं है आपका नेक्टर इन अ सीव। तो जो नेक्टर इन अ सीव है ये आपका आ, कामला मार्कंडेय या कामला दास से रिलेटेड है। तो अब आप लोगों को आ, कमेंट आप लोग करते जाइए कि जो नेक्टर इन सीव लिखा है कामला दास ने, तो कामला दास का जो पेन नेम है वो क्या है। ओके, तो ये आप लोग लिख सकते हैं। Santiago is a character described by, तो ये आपका हेमिंगवे है और ये किस वर्क में है। दिक, यहाँ पे है first printing press was introduce. फिर से मैं उसी टॉपिक पे आ जाता हूँ वापस कि ये आपका जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन किस टॉपिक के अंदर है, ये है आपका रिनेसा, ठीक है, जो फोर्टीन सेवेंटी सिक्स, गलत भी हो सकता हूँ वैसे, ओके, फोर्टीन सेवेंटी सिक्स जो था, आ, आप लोग देख लीजिए इसको, अगर मैं गलत हूँ तो आप लोग आंसर में सही कर सकते हैं मुझे। आ, जो था वो प्रिंटिंग प्रेस में, प्रिंटिंग प्रेस बनी थी। अब प्रिंटिंग प्रेस बनने का क्या मतलब था, वो मतलब ये था कि आपका जो रिनेसा है, रिबर्थ ऑफ नॉलेज था, उसमें प्रिंटिंग प्रेस के इन्वेंशन ने बहुत हेल्प की थी। इसलिए ये जो क्वेश्चन है आपका 48, ये है आपका रिनेसा का topic. Who is associated with the theory of deconstruction? बहुत ही इजी था अगर आप लोग देखेंगे, जैक्स डेरिडा ने इसे लिखा था, लेकिन इस बार इतने मुझे नहीं लगता कि बहुत लो लेवल का आपका आ, जो पेपर होगा, थोड़ा सा इन डेप्थ आपको पढ़ना पड़ेगा। लेकिन ये जो फैक्ट वाइज हैं ये आपके थर्टी टू फोर्टी क्वेश्चंस होंगे ही होंगे, इसलिए इनको अच्छे तरीके से याद कीजिए। तो डिकंस्ट्रक्शन से रिलेटेड जितने राइटर्स हैं उन्हें आप लोग कर लीजिए। In which year was the Pre Raphaelite Brotherhood was established? Pre Raphaelite Brotherhood के जो, अब देखिए ये टॉपिक आपको कैसे करना है, इससे रिलेटेड आपको राइटर्स आपको याद रख लेने हैं, उनकी जो राइटर्स हैं उनके कुछ पोइट्री आपको याद रखनी है और उनके पब्लिकेशन डेट याद रखने हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल यही कीजिए। In which century did the Renaissance begin in Italy? Fourteen century में है। याद रखिए कि बर्थ प्लेस रिनेसा का इटली ही है और फोर्टीन सेंचुरी है। और जो रिनेसा हुआ था इटली में वो कॉन्स्टेंटिनोपल जो तुर्क जो लोग थे उन्होंने उसको यू नो कैप्चर कर लिया था, उसके बाद उन्होंने उसको जला दिया, जैसा कि उनकी आदत ही है, ठीक है। अगर आप लोग देखेंगे कि अपने जितने भी नालंदा थे, तक्षशिला थे, सभी जला दिए थे, उसी तरह से उन्होंने कॉन्स्टेंटिपोल जहाँ जहाँ नॉलेज होता था, दिखता था, उसे जला देते थे वो लोग। बड़ी अजीब सी बात थी। वो लोग भागकर आपके इधर नॉर्थम्ब्रिया में कलेक्ट हुए थे और उसके बाद उन्होंने अपनी किताबें वगैरह वहाँ पर स्टडी करनी शुरू की, तो इसलिए इंग्लैंड की तरफ सारा नॉलेज आया, उसी को हम रुनेसा बोलते हैं। फोर्टीन सेंचुरी याद रखनी है आपको। Who was who wrote the novel the Voyage Out, Virginia Woolf का वर्क है ये। ये आप अभी जो वर्क हमने जो वीडियो बनाया था उस पर आप देख सकते हैं। A form of verse verse adopted for singing and recitation which presents a dramatic or exciting episode in which narrative form is called, ये आपका बैलेड होता है। हेरोइक कपलेट क्या होता है? हेरोइक कपलेट में आपके आयम्बिक पेंटामीटर्स होते हैं। पेंटा मीन्स क्या होता है? पेंटा मीन्स होता है फाइव। आयम्बिक क्या होते हैं? आयम्ब एक्चुअल में फूट का कलेक्शन है और जो फूट होता है वो क्या होता है? स्ट्रेस्ड फूट जो बनता है वो आपका सिलेबल से बनता है, तो स्ट्रेस्ड प्लस अनस्ट्रेस्ड, ठीक है, ये आपका क्या बनेगा, उसमें एक पैटर्न बनता है सिलेबल का, तो उसी से आपका क्या बनेगा, फूड बनेगा। फूड से आपके आयम्बिक बनते हैं, क्योंकि पांच आयम्ब होते हैं इसलिए इसको फाइव आयम्बिक पेंटामीटर बोला जाता है। ये आपको बहुत ही शॉर्ट में मैं आप लोगों को बताने की कोशिश कर रहा हूँ। हु पायनियर्ड हेरोइक कपलेट, जो हेरोइक कपलेट था हमें पता है कि जो हेरोइक कपलेट, अब देखिए हेरोइक कपलेट, देखिए जॉफ्रे चौसर, कई लोग, अगर आप मेरे जो नोट्स मैंने आपको प्रोवाइड कराए, फिर से बार बार ये बोल इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जो लोग मेरे नोट्स से पढ़ रहे हैं उनको पता चल जाए कि, कि मैंने वो नोट्स दिए क्यों हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन आप लोग कर रहे हैं कि जो हमारा हम कह सकते हैं ukpsc Lecturer का सिलेबस है उसमें हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर तो है ही नहीं, ऑलराइट, और एज ऑफ चौसर तो है ही नहीं। अगर मैं स्क्रीनशॉट ले पाता और दे पाता आप लोगों को तो ये लिटरली क्वेश्चन पूछा गया था कि जॉफ्रे चौसर तो हमारे सिलेबस में है नहीं, ओके, एज ऑफ पोप नहीं है, एज ऑफ जॉनसन नहीं है, ठीक है, ये चीज़ें तो हमारे सिलेबस में है नहीं, तो फिर आपने क्यों दिया है भाई? वहाँ से आपके टेन टू फिफ्टीन क्वेश्चंस पूछे पूछे जाएंगे, चाहे आप उसे पढ़ो और चाहे ना पढ़ो, चाहे वो सिलेबस में हो या ना हो, इनडायरेक्टली वो रिलेटेड होगा, कहीं ना कहीं रिलेटेड, रिलेशन उसका बन रहा होगा। अब देखिए जॉफ्रे चौसर, जॉफ्रे चौसर का क्या था कि उन्होंने हेरोइक कपलेट आप लोगों को हमें पता चल गया कि उन्होंने पायनियर किया था, उन्होंने सबसे पहले यूज़ किया था जॉफ्रे चौसर ने। जॉफ्रे चौसर ने दो तीन चीज़ें और यूज की थी, उन चीज़ों को अगर आप देखेंगे तो ओके, अगर हम फिक्शन की बात भी करें, ठीक है, या हम करें कि स्टार्टिंग ऑफ द लैंग्वेज की बात करें तो उससे जॉफ्रे चौसर क्या है, रिलेटेड है, वहाँ से क्वेश्चन बन जाएगा आपका।
इसलिए आप लोगों को करना क्या है कि ये सारी चीज़ें भी एक बार हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर जो नोट्स मिले हैं भाई उनको पढ़ लो, क्योंकि उसी के अंदर सारे राइटर वहीं से आप लोगों को मिलेंगे। बहुत अच्छे से मैंने वो नोट्स लिखे हैं बहुत मेहनत से, तो कम से कम एक बार ज़रूर पढ़ लेना उसको, और जो फैक्ट वाइज लिखे हुए हैं उनको याद भी कर लो। Who has written the following lines, ये लाइंस आप लोगों ने किसने लिखी हैं? ये आपकी पोप ने लिखी है, ठीक है। अब देखिए ये जो आ, पोप है, ठीक है, ये आपके कोर्स में है, ये आपके कोर्स में नहीं है, ठीक है, लेकिन फिर भी आपका जो आंसर है वो पोप है। अब आप अगर इसको नहीं पढ़ेंगे तो आप लोगों का ये कंफ्यूजन रहेगा। शशि देश पांडे से आपका फिर से क्वेश्चन आ गया। मैंने अभी आप लोगों को बताया था कि ये अकादमी अवार्ड किसके लिए मिला था, तो दैट लॉन्ग साइलेंस। ऊपर एक क्वेश्चन आया था कि इसका ट्रांसलेशन किसने किया था, और इसका जो सॉरी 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 ये जो था क्वेश्चन था वो कोई और था, वो कोर्ट इन सेशन था, ऑलराइट। ये आपका क्या है, दूसरा क्वेश्चन है दैट लॉन्ग साइलेंस। तो ये आप लोगों को याद रखना है कि साहित्य अकादमी अवार्ड जो है उसकी लिस्ट आप लोग बना लीजिए, जितने नोट्स के अंदर सभी का मैंने साहित्य अकादमी अवार्ड मेंशन जरूर किया है, तो उसे आप लिस्ट बना सकते हैं। यहाँ पे आ गया ecological imperialism was coined by. अब देखिए कि ये जो आपका है, क्या आप इसे सिलेबस के किसी भी एक किसी पर्टिकुलर वर्ड से आप इसको मेंशन कर सकते हैं या रिलेट कर सकते हैं? मैं नहीं कर सकता, ऑलराइट। तो इसलिए आप लोगों को याद रखने हैं कुछ चीज़ें, तो जो आपके 92 पेजेस हैं उन्हें ज़रूर रटिए, क्योंकि उसके अंदर मैंने बहुत सारे जो 25 टू 30 आपकी कैरेक्टर्स बन कैटेगरी बनाई है, जैसे पेन नेम्स हो गया, आप लोगों का जो सबटाइटल्स हो गए, इस तरह के जो मेन टर्म्स होते हैं इंग्लिश लिटरेचर के, वो सब आपको उसके अंदर मिल जाएंगे। The book science and poetry is written by, जो साइंस एंड पोएट्री लिखी है वो किसने लिखी है, वो आ, लिखी है आपकी आई ए रिचर्ड्स ने। ये क्वेश्चन आपका टर्म से रिलेटेड है। द वर्ल्ड माय वाइल्डनेस, ये किसका है, नॉवल जो लिखी है by Rose Macaulay is characterised by post war novel, इसको हम पोस्ट वॉर नॉवल से रिलेट करते हैं। तो अब यहाँ से फिर से वही बात आ जाती है, आप भी कह रहे होंगे कि बार बार रिपीटेशन हो रही है बातों का, लेकिन आप देखेंगे कि ये आपका मॉडर्न एज का क्वेश्चन है, ओके। और मॉडर्न एज की हमें डेफिनेशन याद नहीं करनी है, ओके, डेफिनेशन नहीं आने वाली वहाँ, ठीक है। आपको वहाँ आएंगे कि मॉडर्न एज के जो राइटर्स हैं उनकी जो बुक्स हैं, ये सारी चीज़ें, और ये आप लोगों को मिल जाएगा। ये फिर से मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ये आपको हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर वाले जो नोट्स हैं, टेन फाइल्स जो पीडीएफ्स हैं, उनके अंदर मॉडर्न एज के लिए मैंने बनाया है। अगर आप नोट्स नहीं भी लिए हैं तो आप मेरा मॉडर्न एज वाला वीडियो जरूर देखिए, वहाँ से आप लोगों को मिल जाएगा।
पूरा एक घंटे में मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश किया, अपनी तरफ से कोशिश किया। ऑलराइट, अच्छे से तो आप लोग बता सकते हैं कि अच्छे से एक्सप्लेन हो भी रहा है नहीं हो रहा है, लेकिन मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है जितना मुझे आता है। The pre Raphaelite movement in literature was basically inspired by, ये आपका पेंटिंग से शुरू हुआ था। इससे जो राफेल जो पेंटर था उनकी पेंटिंग से उन्होंने शुरुआत की थी। आ, क्यों शुरुआत की थी इसके लिए तो आप मॉडर्न पीरियड वाला वीडियो ज़रूर देखो, वहाँ से क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर अब बहुत ज़्यादा आपको बहुत ज़्यादा डिस्क्राइब करने की कोशिश करूँगा तो मुझे लगता है कि ये वीडियो पाँच छः घंटे में चला जाएगा। The Lyrical Ballads was published for the first time in the year, ये आपका फर्स्ट टाइम 1798 में हुआ था, 1800 में हुआ था, 1802 में हुआ था। अगर प्रीफेस की बात करें तो प्रीफेस 2 में ऐड किया गया था। तो ये आप लिरिकल बैलेड या आप जो वर्ड्सवर्थ वाला वीडियो देख लीजिए डिटेल के लिए, ऑलराइट, क्योंकि बहुत तेज़ी से मैं यहाँ पर बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि बहुत लंबा वीडियो ना हो जाए, एक घंटा तो हो ही जाता है वीडियो, लेकिन उससे ज़्यादा लंबा ना हो। ऑलराइट, तो आप लोग कुछ मिस्टेक्स अगर हो जाती हैं तो आप उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दीजिए कीजिए, मैं उन्हें पिन कर दिया करूँगा। Who among the following is not associated with the metaphysical school of poetry, जो इनमें से मेटाफिजिकल जो स्कूल ऑफ पोइट्री है वो उनसे एसोसिएटेड नहीं है। ये भी आपको जो मेटाफिजिकल पोइट्री है ये भी आपको शॉर्ट नोट्स 92 पेजेस वाला जो आपको लास्ट में शॉर्ट नोट्स हैं उनके अंदर मिल जाएगा। तो जॉन मिल्टन इसमें नहीं थे, हर्बर्ट था, वॉगन था और जॉन डन था। ऑलराइट, तो इसमें कैरियो भी आ जाता है। विच नॉवल, हाँ ये जो है ये शॉर्टकट्स वाला जो मैंने आपको बताया है 92 पेजेस, उसमें आपको इसके शॉर्टकट्स भी आप लोगों को मिल जाएंगे। Which novel does not come under the category of Gothic novel, इसमें जो गॉथिक है ये तो आपका है ही, आपका दी इटालियन बहुत फेमस है। कासल ऑफ ऑट्रेंटो ये सबसे फर्स्ट आप इसे गॉथिक नॉवल मान सकते हैं, ठीक है, ध्यान रखिए। और गॉथिक नॉवल कौन सा नहीं है, प्राइड एंड प्रेजुडाइस नहीं है, क्योंकि ये जेन ऑस्टन की ये फैमिली वाली नॉवल है। ओके, फैमिली नॉवल या इनको बोला जाता है ना मैनर्स नॉवेल्स, ठीक है, इसमें मैनर्स के बारे में बताया जाता है किस तरह से लोग रहते हैं। तो ये जेन ऑस्टन की बहुत ही फेमस वर्क है। Whose collected poem appeared under the title the Exaptured Flute, ये आपका है, आपका सरोजनी नायडू आंसर है। Choose the correct word for the expression one one who settles in another country. अब अब आ गया आपका ये सिनोनीम्स। ओके, तो सिनोनीम्स अगर मैं ग्रामर वाला, बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि जो ग्रामर का है वो कब से शुरू होगा। देखिए ग्रामर के लिए आपको टेन टू फिफ्टीन डेज अभी वेट करना पड़ेगा, क्योंकि सारी चीज़ें रेडी है बट उनको कंपाइल करना, उनको अच्छे तरीके से लगाना एक बड़ा टास्क हो जाता है। तो नोट्स तो रेडी हैं बट उनको, क्योंकि मैं चाह रहा था, क्योंकि ग्रामर क्या है एक ऐसा सब्जेक्ट है कि उन्हें आप रट नहीं सकते, सारी चीज़ें वहाँ पे समझने वाली चीज़ें हैं, तो इसलिए उसके साथ में जो कोर्स होगा उसके साथ में मैं आप लोगों को टेन टू फिफ्टीन आपको वीडियोस भी प्रोवाइड करवाऊंगा जो कोर्स आप लोग लेंगे। ऑलराइट, तो चलिए आगे चलते हैं।
Choose the correct word for the expression one who settles, okay immigrant उसे बोलते हैं। One who looks at everything from personal point of view is known as egocentric, उसे हम इगोसेंट्रिक बोलते हैं। मोडस ऑपरेंडी क्या होता है, मैनर ऑफ ऑपरेटिंग प्रोसीडिंग्स। ये कुछ स्पेशल वर्ड्स होते हैं जो आप लोगों को याद करने हैं। ये इंग्लिश से ना होकर फ्रेंच या लैटिन से आते हैं। The synonym of diligent, diligent means होता है hard working. And captivity, antonyms of captivity जो है, कैप्टिविटी का जो एंटोनिम है। हाँ, एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं कि जब भी आप सिनोनिम एंटोनिम कर रहे हो तो एक बार बहुत ध्यान से देखिए, क्योंकि ये मैं भी मिस्टेक करता हूँ। जब भी एंटोनिम्स लिखना होता है मैं कैप्टिविटी देखूंगा, सिनोनिम पे आ, को सेलेक्ट हो जाता है वो, तो इसलिए आप सिनोनिम और एंटोनिम जब भी करें तो थोड़ा सा ध्यान से उसे करें। Write the correct meaning of the following idiom, ये जो है हीट ऑफ द डे, ये है आपका a burning issue of the time. इस बार क्योंकि 200 क्वेश्चंस हो गए तो थोड़ा ध्यान से हमें काम करना है। Choose the word which is correctly spelled, ये ये वर्ड जो है आपका बिगनिंग, काफ़ी सारे लोग मिस्टेक करते हैं इसमें। Choose the correct spelled word symmetrical, हाँ अगर आपको स्पेलिंग वगैरह करनी है तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा लिखना पड़ेगा, तो मैं आपको सजेशन करूँगा तो इस टाइम आपको कम से कम टू पेजेस आप लोगों को रोज़ लिखने हैं। अब क्या लिखना है वो आप अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग कोई भी एक टॉपिक रख लीजिए, उससे अकॉर्डिंग बार बार उन चीज़ों को लिखिए, क्योंकि आजकल हमें मोबाइल की आदत पड़ गई है और हमारा जो ब्रेन है वो स्पेलिंग्स में बहुत ज़्यादा मिस्टेक्स करना शुरू कर दिया है। तो जो आपका आंसर है वो है सिमेट्रिकल। नेक्स्ट वाला आप देख सकते हैं, यहाँ पर देखिए अप्रोप्रिएट फिगर ऑफ स्पीच, यहाँ पे फिगर ऑफ स्पीच आपको ढूंढना है, ये आपका सिमिली, ओके, क्योंकि इसमें क्या आया है लाइक, जहाँ सिमिली क्या होता है या आपका एज या लाइक आ जाए तो सिमिली होता है, अगर ना नहीं आ रहा है तो आपका मेटाफर है, मीन्स जहाँ पे कंपैरिजन हो रहा है। पर्सोनिफिकेशन हमें पता है कि किसी नॉन लिविंग बीइंग को लिविंग बीइंग मान लिया जाता है। हाइपरबोले और हाइपरबल जो है इसमें जो हम एग्जैजरेट करते हैं। Okay, one here once embattled farmer stood, यहाँ पे हमें फिर से फिगर ऑफ स्पीच बतानी है। यहाँ पे आपका जो है हाइपरबल है। What kind of figure speech represent the sound, अगर साउंड से होगा तो ऑन मेटापिया होता है। ऑन मेटापिया जो है वो अगर किसी भी लाइन में आपको साउंड आ रहा है, किसी बर्ड का साउंड चर्प चर्प हो सकता है, ठीक है, जैसा हम हिंदी में अगर बोले तो टन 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 कुछ साउंड इस तरह का कोई भी आता है तो ऑनोमेटापिया होता है। Which among the following is not an essential component of formal letter, यहाँ फॉर्मल लेटर के लिए मैंने बहुत अच्छे से जो नोट्स हैं आपको ग्रामर के साथ में दिए जाएंगे, फॉर्मल लेटर से और इनफॉर्मल लेटर से रिलेटेड जितनी चीज़ें हैं वो चीज़ें आप लोगों को कंप्लीट उस वाले लेसन में मिल जाएंगी, कोर्स में मिल जाएंगी। ऑलराइट, तो जो भी इंटरेस्टेड हैं वो आप व्हाट्सएप पे अपना नाम ऐड करवा सकते हैं। जैसे ही फिनिश होगा मैं आप लोगों को इसके बारे में इन्फॉर्म कर दूंगा, आप पूरा कोर्स ले सकते हैं।
Which of the following would be suitable closure, यहाँ पे आपका क्लोजर के बारे में बात कर रहा है कि फॉर्मल लेटर में क्लोजर होना चाहिए। अगर हम क्लोज फ्रेंड के लिए लिख रहे हैं तो वार्म रिगार्ड सबका है, क्योंकि ये दोनों आपके क्लोजर हैं ही नहीं। योर सिंसियरली और ये, uh, yours faithfully. Fill in the blanks, यहाँ पर, uh, जो क्वेश्चन है आपका वो स्पेशल कुछ वर्ड्स हैं, ये वाले भी मैंने आपको पूरे जो मैं कोर्स बना, जो कोर्स बना रहा हूँ और, uh, मीन्स कंपाइल कर रहा हूँ एक्चुअली, बन तो ऑलरेडी चुका है, तो उसमें ये सारे words not many, lots of, a lot of, not many of और मैनी अ, इस तरह के जो वर्ड्स हैं वो सारे मैंने उसमें डाल चुका हूँ already. Choose the correct option to complete the sentence. यहाँ पर क्या है, टेक्स्ट, यहाँ पे ये जो है ये एपोस्ट्रोफी एस का क्वेश्चन है। एपोस्ट्रोफी एस एंड ऑफ कहाँ कहाँ यूज होता है? एपोस्ट्रोफी एस जो होता है वो लिविंग बीइंग के साथ में यूज होता है, और, uh, अगर किसी, जैसे मैं अगर कहूँ कि ऑलरेडी अगर एस लास्ट में है तो हम सिंपली, अ, एपोस्ट्रोफी यूज़ करते हैं, एस यूज़ नहीं, रिपीटिशन नहीं होता है। ऑफ जो यूज़ होता है वो का की के, अगर हिंदी की बात करें तो उसके साथ में का की के जो है, आ, हम कहेंगे कि इसका सेंस देता है, का की के का सेंस देते हैं ये दोनों एपोस्ट्रोफी एस और ऑफ, और जो ऑफ है वो नॉन लिविंग बीइंग के साथ में यूज़ होता है। डिटेल्ड आपको बाद में देख लेंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है आपका चूज द करेक्ट ऑप्शन। यहाँ पर जो ये क्वेश्चन है आपका ये क्लॉजेस के, क्लॉजेस से रिलेटेड है। आपको क्लॉजेस अगर बहुत अच्छे से समझ में आते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा कि व्हेन आई वेक अप इसका आंसर है। Complete this sentence by choosing right answer. यहाँ पे आपका ये प्रपोजिशन वाले चैप्टर से है, प्रपोजिशन में आपका इसमें अवे आंसर होना चाहिए। The meaning of word mitigate, mitigate का मतलब क्या होता है? तो मिटिगेट का आपका आंसर होता है लेसन, कम करना। ऑलराइट, नेक्स्ट वन इज यहाँ पे आपका इस पे अगर आपको डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट चेंज करना नहीं आता है तो ज़रूर आप कोर्स लीजिए और उसके साथ में आप कीजिए, क्योंकि जो डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट नरेशन है, पैसिव एक्टिव है, ये मैंने बहुत इजी तरीके से उसमें समझाया है, तो आपको वीडियो कोर्स मिल जाएगा। ठीक है, तो इसमें है आपका she asked me what she could do for me, ये आपका आंसर होगा। किस तरह से होगा ये आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे है बैलेड, जो बैलेड का जो मीटर, मीटर होता है, ठीक है, अगर हम मीटर की बात करें तो मीटर मीन्स होता है सेटिंग। सेटिंग मतलब कि कोई भी चीज़ों की सेटिंग, आपकी वर्ड्स की सेटिंग हो सकती है, आपके सिलेबल की सेटिंग हो सकती है। ठीक है, सिलेबल क्या होते हैं एक्चुअली ये आ, मैंने पिछली आ, अभी थोड़ी देर पहले भी इस वर्ड को यूज किया था सिलेबल। तो सिलेबल होते हैं एक्चुअली इंग्लिश में आपका इसे कह सकते हैं sound, okay, combination of sound, sorry, ठीक है। और तो यहाँ पे अगर मीटर, अगर आप मीटर की बात कर रहे थे हम, राइट, ठीक है, तो मैं आपको बता रहा था कि मीटर मीन्स होता है सेटिंग, तो ये सिलेबल की सेटिंग हो सकती है, वर्ड्स की सेटिंग हो सकती है, साउंड्स की सेटिंग हो सकती है, ठीक है। तो जो सिलेबल होता है वो एक्चुअल में एक कॉम्बिनेशन ऑफ साउंड होता है, और साउंड क्या होते हैं, या तो कॉन्सोनेंट इंग्लिश में होते हैं आपके टोटल 42 साउंड्स, और इसमें होते हैं फोर्टी टू साउंड्स में आपके ट्वेंटी आपके होते हैं वोवल साउंड और ट्वेंटी फोर होते हैं आपके कॉन्सोनेंट साउंड। ट्वेंटी वोवल साउंड में आपके फोर्टीन प्लस आपको सिक्स याद रखने हैं, ठीक है, आ, जो सिक्स होते हैं वो आपके डिफ्थोंग्स होते हैं। तो हम आंसर से तो दूर निकल गए थे, तो आपका जो आंसर है वो है फोर। आ, जो हमारसिया है, हमारसिया क्या है आपका फैटल फ्लो है। ये तीन चार वर्ड हैं, ये आप लोगों को बहुत अच्छे से याद रखनी है, ठीक है। आप लोगों को बताना है कि ये जो डिस्कवरी है इसका प्लेटो के अकॉर्डिंग, एरिस्टोटल के अकॉर्डिंग, एरिस्टोटल के अकॉर्डिंग सॉरी, कि जो डिस्कवरी है उसको क्या कहा जाता है। विन लॉरल मीन्स क्या होता है, ये आपका विन फेम होता है। अब ये ये था आपका पूरा एक, आप इसे पॉज करके, वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं। इसके जो आंसर्स हैं वो आप लोग देख सकते हैं, क्योंकि ये तो आपका रिपीटिशन नहीं होगा। लेकिन यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ आप लोगों को बता दूँ कि आप अपनी वोकेबलरी जो है ये आ, करते रहिए रोज़। इंटरनेट पे आपको बहुत सारे आपको मिल जाएंगे जो अनसीन पैसेजेस हैं, उनको प्रैक्टिस करते रहिए, क्योंकि प्रैक्टिस का गेम है। अगर आप इसको सोच रहे होंगे कि नहीं आंसर तो यहीं पे मिल जाएंगे तो मैं इजीली कर लूँगा, लेकिन अगर आपने इसे रोज़ का टाइम नहीं दिया है तो आपकी अंडरस्टैंडिंग नहीं बढ़ेगी। आपका बहुत अच्छे से अगर अगर वर्ड्स आप लोगों को पता हैं तो आप लोग, आपकी vocabulary, I mean to से कि वोकेबलरी अच्छी है तो आप लोग इसे इजीली कर पाएंगे। अंडरस्टैंडिंग बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं तो इजीली कर लेंगे आप लोग। ये जो आपकी है पोइट्री, पोइट्री में आप लोगों को ज़्यादातर जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है आपका फिगर ऑफ स्पीच, किस तरह से करेंगे आप लोग, ठीक है। यहाँ पे इनकग्निटो है, इन डिस्गाइज, ठीक है। वर्ड रबिश जो है वो आपका गार्बेज से रिलेटेड है, गार्ब मीन्स गार्बेज होता है। और defence of poetry is written by, फिर से कुछ क्वेश्चंस आ चुके हैं। यहाँ पे है पीबी शैली ने लिखा था, who had written introduction to Gitanjali. यहाँ पे ये जो है कि गीतांजलि के लिए इंट्रोडक्शन किसने लिखा था, वो डब्ल्यू बी यीट्स ने ही आ, लिखा था। ध्यान दें कि जो मैंने आपको अभी फर्स्ट में बोला था 1933, यहाँ पर क्या हुआ था 1933, थर्टी थ्री बोल रहा हूँ, थर्टीन है जो 1913, वो आपको बताना है कि क्या है। In which year was Fielding's novel Amelia was publish, जो फील्डिंग की नॉवल है अमीलिया कब पब्लिश हुई थी, ये आप लोगों को बताना है।
आ, तो 1751 है। English romantic poets were influenced by, जो रोमांटिक पोइट्स हैं तो वो किससे इन्फ्लुएंस थे, वो थे आपके फ्रेंच रेवोल्यूशन से। रोमांटिक पीरियड पे पूरा कंप्लीट वीडियो ऑलरेडी है चैनल पे, उसे देख लीजिए। अगर आपने नोट्स नहीं भी लिए हैं तो आप लोग उसे देख सकते हैं। ये जा जो आपका लास्ट क्वेश्चन था ये मेरा मिस्टेक हो गया था, जबकि मैंने अपने प्रीवियस चैनल में इसका एक बहुत अच्छा शॉर्टकट बताया था, तो हो जाती है मिस्टेक्स, डोंट वरी, लेकिन ये है कि बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए तो सिलेक्शन नहीं होगा। तो मुल्क राज आनंद का है private life of an Indian prince. Okay, तो इसके साथ ही हम इसको एंड कर रहे हैं। तो होपफुली आपको वीडियो पसंद आया है, पसंद आया है तो आप एक कमेंट जरूर छोड़ दीजिए। ऑलराइट, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तैयारी करते रहिए, माँ सरस्वती आप लोगों को सफल करे। Bye bye, take care, see you in next video.